प्राइवेट स्कूल की मनमानी इगवार फिर देखने को मिली फिस जमा नहीं कराने के कारण बच्चों को नहीं देने दी गई परिक्षा बच्चों का कहना है कि एक मास्की फिस पेंडिंग है और वहाँ उनके पिता फिर फिर भी परिक्षा नहीं दे नहीं दी गई उनके साथ आईवक का कहना है कि उसके दो बच्चे odus स्कूल में पढ़ते हैं कई वार सिशकों के कहने के बाद भी उनने परिक्षा नहीं दी गई वहाई उक्तो ये वक्ता कहना है कि उसने एक चेक भी लगाया है लेकिन बच्चों को फिर भी परिक्षा नहीं दे नहीं देगी वहाई चात्रों के पिता ने काया कि उसे 20 दिन का समय मिल जाता तो वहाँ असल बेच कर फीज जमा कर रहे देता लेकिन स्कूल संग्चालक नहीं माने अब किसान है अब ही पचल नहीं आजे हैं तो इन्होंने जे गह दिया अब ही पेपर नहीं दे दिया है और एक वजे थे हमारा प्पर चान दुआ हूं चाल भे तक है रहे विदिगा अगि कुले कुछा है पंजी क्यों से बच्छे बच्छे को ये इसकते हैं आप जब स्कूल गए थे तो वेबर दे ने आपने सर से बात की थी क्या बोले थे कहा रहा है थे कहना का अभी महर्पूरी कुछ जमां कारो जब बैठने रहे है अच्छा तो कौन सा वेबर था आज काई का था अहां बेटा कौन से स्कूल में बढ़ते हैं क्या होगी है बताई है अच्छा काई कभी बढ़ता अच्छा तो फिर आपने का कितने देर तक स्कूल में खड़े रहे हैं तो कुछ अच्छा बोले तो आपने बोला था सर्चे क्या में पेपर तो देले ने तो ऐसा कुछ है अच्छा क्या ना में बोटा एंच्छा कि अच्छा